दोस्तों IPL 2024 का आज खेला गया था 60 सेकंड माच रोयल चलेंजर्स बेंगलूरू और डेली कैपिटल्स के बीच में और इस मुकाबले को रोयल चलेंजर्स बेंगलूरू की टीम ने 47 रन से यानि की पहले बलेबास ही करते हुए अपनी नाम कर लिया है और IPL 2024 में लगातार य RCB की पांचवी जीत साबित हुई है दोस्तों आपको बता दे कि इस मुकाबले से पहले डेली कैपिटल्स की टीम को एक बड़ा जटका लगा था रिशयप पंत के रूप में जिहा दोस्तों एक दिन पहले ही ये खबर आई थी कि रिशयप पंत इस मैच से सस्पेंड हो डेली कैपिटल्स की टीम के लिए इस मुकाबले में हारने का इस मैच के लिए अक्षर पटेल के कंधो पर कप्तानी सौपी गई थी और इस मुकाबले में अक्षर पटेल कप्तानी करते हुए बकाइदा काफी अच्छा परफॉर्मेंस भी देते हुए नज़राएं है बले करती है डेली की टीम जहां पर आर्स्टिबी की टीम आती है मैदान पर बलेबासी के लिए ओपनिंग करते हुए हमिशा की तरह नजर आते हैं यहां पर विराट कोली और फाफ डुप्रिसेस जहां विराट कोली ने तेरा गेंदो में हैं कैमरून ग्रीन ने भी यहां पर अच्छा प्रदोशन किया जहां विल जेक्स ने 29 बॉल्स में तीन चौके और दो चको की मदद से 41 रंस बनाए तो वहीं रजत पार्टिदार ने यहां पर 32 बॉल्स में तीन चौके और तीन चको की मदद से 52 रंस की शांदार अर्द शतकिया पारी खेली इनके लावा कामरून ग्रीन यहां पर 24 गेंदो में दो चक्के और एक चक्के की मदद से 32 रं बनाकर नौट आउट रहे हैं दोस्तों इनके लावा महिपाल लेम्रोन ने 8 गेंदो में 13 रं बनाए तो यह वो बल्लेबास है Royal Challengers Bangalore की टीम के जिनोंने इस मुकाबले में अच्छा प्रदशन किया और इन खिलाडियों की बड़िया बल्लेबासी की बतौलत ही RCB की टीम 187 रंस बनाने में कामियाब रही अब ऐसे में यहां पर अगर बात करें Delhi Capitals की गेंदबासी की दोस्तों तो यह बहुत ही हमें बड़िया देखने को मिली है इस मुकाबले में इशान शर्मा ने देखी मातर एक ही विकेट चटकाए था दोस्तों जो की बहुत ही महत्वपून विकेट था Delhi Capitals की टीम के लिए जी हाँ यहाँ यहाँ पर विराट कूली का विकेट इशान शर्मा ने निकाला था और उन्हें पविलिन का रास्ता दिखाए था इनके अलावा खलील एहमत ने देखी हर बार की तरह अच्छा प्रदोशन किया है इस मुकाबले में चार ओवर उन्होंने कराए थे करनिक लिए मैदान पर आती है तो यहाँ पर एज़ा इंपक्ट प्लेयर डेविड वॉर्नर की एंट्री होती है मैदान पर जिसके बाट डेविड वॉर्नर और जेक फ्रेसर में गर्क जो है उपनी करते हुए नजर आते हैं और आईपिल 2024 में हर बात की तरह ही दोस्तों यहाँ पर डेविड वॉर्नर का बल्ला फिर से नहीं चला दो गेंदे उन्होंने खेली और एक रन बनाकर वो मात्र पवीलियन लौचाते हैं तो वहीं जेक फ्रेसर में गर्क ने यहाँ पर आठ गेंदे खेली जिसमें दो 29 रंट वहीं अक्षर पटेल बहुत ही महत्पून भूमी का निभाती हुए नजर आए हैं इस मुकाबले में 57 रंस की अरदुषय तक यह पारी खेली है और देहीं यहाँ पर अगर अक्षर पटेल को कप्तानी सौपी गई थी तो उन्होंने इस तरीका प्रदुशन भी दि खो गए अभिशेक बोरेल शेह होप साथी ट्रुस्टन स्टप यह सभी वल्यबाज यहाँ पर नहीं चल पाए फ्लॉप सावित हुए या फिर यू कहलें कि आर्सेबी की टीम की गिनबाजी इस मुकाबले में अच्छी देखने को मिली है देखे स्वापनिल सिंग ने यहा की फर्गुसर ने दो विकेट तो वहीं कैमरून ग्रीन है एक विकेट अपने नाम किया है अब फाइनली आर्सेबी की टीम ने लगातार पांचवा मुकाबला तो अपने नाम कर लिया है अब देखिए अगला मुकाबला डेली कैपिटल्स की टीम को लगनो सुपर ना है दोस्तों यानिकी ये मुकाबला क्या आर्सेबी की टीम जीत पाएगी क्योंकि यहाँ पर अगर पॉइंस टेबल पर नज़र डाले तो आईपिल 2024 की पॉइंस टेबल में CSK की टीम नंबर तीन पर काबिस है जिन्नोंने 13 मुकाबलों में 7 मैचों जीते हैं 6 मुकाबल हमें यहाँ पर देखने को मिल सकता है साथ यहाँ पर अगर डेली कैपिटल्स की टीम अच्छे नेट रन रेट के साथ लखनों के खिलाफ को काबला जीत जाती है तो भी यहाँ पर एक बड़ा फेर बदल देखने को हमें मिल सकता है तो दोस्तों आपको क्या लगता है क्या